मैं तुझे थेल की हवा खिला दूँगा जे मेरी गाड़ी शाबी एक्सक्योज मी आपकी गाड़ी कौन सी ये गाड़ी ये जो तुम चुरा के भाग रही थी टोटी कहीं की एए ब्लेम करने से पहले सोच लेना वरना गेम करने में ज्यादा टाइम नहीं लगेगा संजुको आँ अँ तर ये जो लड़की है बड़ी खतरनाक लग रही है गाड़ी ले लो और निकल लो फोकर में पॉलिस विलिस का लफड़ा हो जागा सर हाँ खतरनाक है देखिए मैं वो पॉलिस पॉलिस के चक्कर में नहीं पढ़ना चाहता है इस लिए कहता हूं मेरी गाड़ी की चावी दे दू हाँ प्रूब करो, ये आपकी गाड़ी है अच्छा, मेरी गाड़ी मैं प्रूब करूँ ठीक है, अभी बताता हूँ अभी गाड़ी के पेपर दिखाता हूँ तुमें, अभी दिखाता हूँ पर वो तो मैंने छुपा दिये क्या? हाँ, लेकिन वापस दे सकती हूँ बस एक बार बोल दो कि मैंने अपनी मर्जी से संजु और संजना कपूर को अपनी गाड़ी का टेस्ट रैट करने के लिए कहा और उसकी टेस्ट रैट से मैं बहुत-बहुत-बहुत खुश हुआ अपनी मर्जी से संजु और संजना कपूर को गाड़ी की चाबी टेस्ट रैट के लिए दी है और मैं उससे बहुत खुश हूँ बहुत-बहुत-बहुत अहां, बहुत-बहुत-बहुत खुश हूँ बहुत-बहुत-बहुत अच्छा कदू, मैं चलती हूँ ममी जा रही है, मज़े बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा आप कुछ दिन और उख जाते तो तो अच्छा हो था ना जादा एमोशनल होने की जरूरत नहीं है कदू मैं जा रही हूँ, कई मर तो नहीं रही हूँ आप अच्छा मत बोली अच्छा यह बताईए कि आप फिर कब आएंगी लोटकर जब कदू से ददू बनेगा ममी जी देखा कदू, तो मुझे यह रुखने के लिए के रहे और यह मुझे बगाने के लिए पुजा की ठाली भी ले आई है अन्हीं ममी जी एसी कोई बाती है अप तो हर बात मुझे समझ समझ गलत समझ रहे हैं मेरी ममी जी ने मुझे सिखायाता कि घर से कोई जाने वाला हो तो उसे दुखी कर के नहीं बेजते हस्के बेजते, मैं तो बस भस्के बेज पेज़ेए le यह रहे शिम्मला मिर्ची मैं तो मजाग कह वेवे थी अरे बहु को सताना तो सास का जनमसिद अधिकार होता है अच्छो एक बात बताओं कदू ऐसी शिम्मला मिर्ची ना नसीव वालों को मिलती है यह नाम की मिर्ची है लेकिन है बड़ी मीठी आड सावी है एक मिन अधिया ऍे, अच्छाह मु मजी थो चीटे रो बड़े, बड़े बड़े उक ठेशन शोड़डे और आतेवग ना ये पुज की थाली किसी मंदिन में छोड़दे तो ले आज़िए ओके तादी को आच़ बच्छो मैं चल थे नगी जीते रो जीते रो चल चलाया अरे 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 बच्छो आप जा रही है नहीं आ रहे हूं आट गहाईनी देथा इंटने अच्छे कपड़े पहन के समान पैक करके मैं बजार के सब्सी लेने जारी हूं अरे मैं ये शेर छोड़कर जा रहे हूँ क्या? एं? तो बड़ा खुश हो रहे हैं? त्या? हम तो बहुत दुखी हो रहे हैं क्या है ना दादी जी जब आप चली जाएंगी ना तो हमारी प्यारी भावी जी अकेले हो जाएंगी लेकिन भावी जी आप इलकुल चिंता मत कीजी हमारे होते हुए हाँ और हम आपको ना सॉपिंग कराने ले जाएंगे पार घुमाने ले जाएंगे कभी कभी आपकी ब्यूटी पार्लर में भी हम आपको मदद कर देंगे तो घर आपके साथ सब्जी भी काट डिया करेंगे जैसे दादी कभी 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 काटा करती रही होंगी ले डादी जी अबे ओ चतुरुओर जी मैं सब्जी अब्जी मही काट ती किचन में काम नी करती हुमा यह लेकिन मैं तो काटूंगा हाँ इंसार्ट, भाभी जी आप अपने आपको अकेलामा समझेगा हमारे होते हुए एक दम्थो मैं मरगिया हुँ क्या हाँ सामने खडा हुए और अपको Ilustra एए आधी है बात खातम नहीं हुई बात खातम नहीं हुई बीज बर्गाप से कूछ पड़ते हैं अब अबे अचा तुर्वेधी, अगर मेरे बेटे को कुछ कहा ना, तो तेरी ऐसी थो करूँगी कि तु थो करना भूल जाएगा, थो! गदा कहीं का, चले यारो बेटा, चले! मम्मी जी, I will miss you. I will miss you also. अच्छा, बाए बचे बाए! टेक कैर रहा, तुरों ऑए! और बाए-ब अच्छा एटग शास, कहा आडए! ओ साहली मेरी! ऑह दॉली। अब आईये लेवल में अच्छा? आप बता तू बता तू थी कहा इतने टाइम पूरे एक साल बाद मिली है तुझे बता है तुझे कितना मिस किया लेकिन तू उन्हें डॉली को मिसने किया होगा हाँ हाँ क्यों करेगी लगी होगी अपनी किसी किकशिक में नहीं यार ऐसी बात नहीं है याद तो तुम्हारी बहुत आती थी एक साल से मैं इंडिया में ही नहीं थी अब तो फाइनली मिल गए है ना तो हम खुब मस्ती करेंगे अरे मेरी दोस्त हम मस्ती क्या ग्रांड मस्ती करेंगे सॉरी यार वो क्या है ना दिमाग में मेरे फिंजी फिंज गुसी रहती है तो मुझ से मेरी कल आती है अरे हटो यहां से, रास्ता की बंद कर रखा है ओ रास्ता चलो मैडम ओ देख यार, लोग हमारे पीछे दीवाने मस्तारे पागल होए जा रहे हैं इससे पहले कि तेरा मेरा एंकाउंटर कर दे भगले यहां से चल बैट, लॉग रवब पे चलते हैं संजु अपनी दोस्से एक साल बाद मिली है हमने जरा सी बाते क्या कर ली तुम लोगों ने पॉंपाउ चालू कर दिया ए दू क्या ए दू क्या चल हाट निकल चल चल यहां अरे मेरी पसंती स्लो चला स्लो अरे ये गाडी है कोई घोड़ा गाडी नहीं और वैसे भी मज़ा तो स्पीड में है डॉली हाँ हाँ मालूम है क्योंकि लाइफ में जब तक किक नहीं लगता संजु को संजु को कुछ ठीक नहीं लगता एक्जेक्टली तू नहीं बदलने वाली पहले खत्रों की खिलाडी थी अब एक का टाइगर बन गई है कहां थी पूरा एक साथ पैरिस पैर दिन्ना मैं एफिल टावर के टॉप पर चड़ गई वहां खाना पीना तो अलाउड था नहीं पर मैंने वहां भेल पूरी खाई तुने एफिल टावर के टॉप फ्लोर पर चड़ के भेल पूरी खाई वाव ये तो तुने दबं के सुल्टान डाइप काम किया यार संजु सेरों पढ़ना कोई फिल्म आने चीए लेडी क्रिश बोली तो राकिश अंकल से बात करूं अरे नहीं यार तु तो जानती है ना मैं तो सिर्फ लाइफ के मजे लेने के लिए सब करती रहती हूं मालूम है मालूम है चल मेरे साथ कहां अरे एक साल बाद मेले हैं सेलीब्रेश अरे यार इसमें तेरी कोई गलती नहीं है अरे राहुल प्रेम को छोड़ मेरी लाइफ में तो गोगो से लेके सामबा तक हर टाइप के लड़की आ चुके हैं क्योंकि मेरे पापा ना रोज रोज नया रिष्टा लेके आते रहते हैं मुझे तो समझ नहीं आता लड़के मुझे देखके प्यार में क्यूं पढ़ जाते हैं लेकिन मुझे ना शादी के कोई जल्दी नहीं है मेरा दूला तो इंतिजार करेगा क्योंकि मुझे नहीं है क्योंकि मुझे नहीं है झाल झाल कर दो कि दुकान मसल्स बढ़ाने से न हमारी किशमत नहीं बदलने वाली है पिक काम का काम कर ले अमर इसे एक बात का पुरा मन मानिए कि लेकिन diagnose कुला यो बात इसे लेकिन हैं इसे फ्रेंट बुरा मानना अब तक कजब कामा इस फ्रेंट फास्थूस नहीं आप अच्छ spor तर्माहि कमा अब अ इसान के जह कामा क Captain वो दादी खूल ने यूमैन के बेल के लिए खर्च कर दी इसलिए हम फूद ट्रक से फूद रिक्षा में आ गए है हाँ राजू भी अब हमारे साथ नहीं रहता तो महीने का पूरा भाड़ा हमारे सर पे आ गया है अब आपाश तो मैं क्या महीने का भाड़ा तरह जोले बेच करना हूँगा नहीं भाई अगर हमने अगरवाल अंकल का भाड़ा नहीं दिया तो हमें घर्चे निकाल देंगे हाँ हमें फुटपाथ पे रहने पड़ेगा हाँ यार मुझे तो फुटपाथ पे रहने के आदस यह कोई बात नि देख इसले ना मेरे पास एक आइडिया है पैसे कमाने का एक लेटिस्ट प्लान वह बैट के बता भाई बैट के बता है तुझे पता है तुझे पता है ताइम पास एंटर्टेंबंट पीपे एग निया कॉंटेस्ट शुरोने माला थे मुंबाई जा रॉ बैटा प्रेम सोथ अगर हम फचास ताइड रुपे जीत का है तो हमारे सारे प्रॉब्म की हाल निकल आएगी यार बात तो दरी अच्छी है वाई लेकिन हमसे पार्टिस्पेट कैसे करेंगे क्यों नहीं नहीं तो टैलेटेट लोगों के लिए ना इसलिए तो हम पार्टि चैसत दाधी कूल ने कहा था वैसा ही यारो ने किया भगवान जी की पूजा भी कर ली और उनसे प्रात्ना भी कर ली लेकिन क्या भगवान जी यारो की सुनेंगे अरे मुझे वह चाला कोई जो कि यारो ना तो इंसान है और ना ही पूरा मशीन पता नहीं यारो की सुनेंगे की नहीं सुनेंगे अरे बचाओ कोई अरे बचाओ कोई मुझे लेकिर हाँ इंटरनेट में बताया था भगवान जी सब की सुनते हैं यारो की भी सुनेंगे पक्का सुनेंगे रहे गोला रोको अरे मुझे कुई बचाओ अरे मुझे कुई बचाओ पापा अरे चोड़ा मुझे अरे बचाओ कुई मुझे बचाओ आप एक लड़ की तो को किट्नैप करके लेके जा रहे हैं कहा लेके जा रहे हैं और क्यों लेके जा रहे हैं ए रोडसाइट हीरो इसने मुझे नहीं मैंने इसे किट्नैप किया है तरह लाएं की खोड़कें रुल किसी लड़की को देखके बहुते हुभाँ. तो तो आज गिंगिवर जो च्म जो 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 लो एह जो जो एह क्या बक्वास कर रहे हो यारू को पहली बार किसी दड़्की को देखके बहुत सा परता शॉक लगा है गिब मेज़ हैंड ओठाओ मुझे यह कहां ले जा रहे हो मुझे पागल हो गयों क्या आंके भाड़ भाड़ के क्या देखे जा रहे हो छोड़ो मुझे छोड़ो पागल है क्या फेका क्यों मुझे आथा छोड़ो तो यारो ने आपको छोड़ दिया हाथ छोड़ने को कहा था फैकने को नहीं कहा था देख लोंगी तुझे देख लेंगी तो अब तक क्या कर रही थी यारो तो चाहता है कि आप उसे और देखे क्योंकि जब आप यारो को देखती है तो यारो को नाइस नाइस फील होता है अरे हम कितनी देर से दूला बने बैटे आप तो साभी कर लीगिए इस ती दूल से बगा के लेके आई हैं अब आप अचोड़ एफ अचः अचड़ अचड़ आप अज सो तू बच गिया बेटा इडर समय आये आगए तो छोड़ो गे ने तुझे में बगला बगला इसका नहीं लगा तो नहीं लगाना चाटा लगा बहते है दुले को पारत भगा कर लेकर गई आकर ये लड़की है कॉन हाँ ये लड़की है कॉन बगला इसका नहीं लगा ये लगाना चाहते है कॉन